मन का मंत्र क्या होता है, आपने कभी सोचा या समझा? आज ऐसा मन का मंत्र बताऊंगी, यदि आप उस मन के मंत्र को जपोगे तो आपके जीवन में कोई दुखी नहीं, मतलब कोई परेशानी नहीं आएगी। आपको एक स्टोरी के माध्यम से बताऊंगी, बट आपको पहले क्या करना होगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं अभी आपको एक स्टोरी बता रही हूँ, उसको बड़े ध्यान से सुनना। एक व्यक्ति जो इतना परेशान हो चुका था लाइफ से कि उसको समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या डिसीजन लेना चाहिए, क्योंकि उसके हालात ऐसे थे, घर में जाता तो कलेश, बाहर रहता तो कोई ना ड्यूटी वगैरह कुछ नहीं, और चार बच्चे उसका और बीवी, खर्चा चलाना उसको मुश्किल हो रहा था। उसने काफ़ी कर्ज लिया था लेकिन कुछ हो ही नहीं रहा था। तो उसको एक दोस्त मिलता है रास्ते में, तो उसको वो दोस्त बताता है कि तू कहीं पंडित के यहाँ चले जाना तो वो आपको सही राह दिखा देगा। पर लेकिन ऐसा होता कहाँ है, वो भी पंडित ने बता दिया कि वही टोटके वगैरह करो और घर का संकट दूर हो जाएगा, लेकिन बिल्कुल नहीं हुआ। उस व्यक्ति का बस ये मन करता रहता था कि मैं आत्महत्या कर लूँ, बस ज़िंदगी से छुटकारा पा लूँ, अब मेरा जीने का मन नहीं है। वो यही बोलता पंडित से। पंडित बोलता कि ऐसा करने से ना आपके घर में सुख शांति होगी, ये होगा वो होगा, बट ऐसे ही पैसे ठग लिए, कुछ नहीं हुआ। फिर उसको कोई ना कोई एक और बता देता है कि यदि तुम कथा वगैरह कराओगे तो आपके घर में बिल्कुल संकट दूर हो जाएगा। फिर सोचता है कि चलो टोटके से कुछ नहीं हुआ, ये सब करने से क्या पता कथा करने से घर का माहौल वगैरह सब कुछ ठीक हो जाए। लेकिन क्या हुआ कि उसने कथा कराई, उसके लग गए दस बारह हजार, लेकिन क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, ऐसा कैसे ही रहा। जब तक मन का मंत्र नहीं जपा जाएगा ना तब तक ऐसे ही रहा। तभी उसको एक कुछ दिन बाद जब वो काफ़ी परेशान था, आँख के नीचे डार्क सर्कल भी हो गए थे बहुत ज़्यादा, तो उसको एक साधु मिलता है। फिर सोचता है कि ये फिर पैसे लेंगे, इससे अच्छा तो ना पूछना अलग है। तो साधु से पूछते हैं कि आप आप साधु पूछते हैं उनसे कि आप इतना परेशान लग रहे हो मेरे को, आँख के नीचे भी डार्क सर्कल लग रही है, काफ़ी परेशान हो। उसने बताया कि हाँ मैं परेशान हूँ, बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। बट उसने कहा कि ऐसा तुम क्या कर सकते हो, परेशानी का हल बताइए कुछ। तो वो बोलता है कि मैं तुम्हें एक ऐसा मंत्र दूंगा, साधु बोलता है कि आप उसको जपोगे तो आपकी लाइफ में कोई परेशानी नहीं होगी। वो बोलता है कि मैं अंगारों पर भी चल दूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, बस मेरा घर का माहौल और मेरा मन बिल्कुल शांत होना चाहिए।
साधु ने बताया कि मन का मंत्र है, आपको रास्ते में ऐसे बोलते हुए जाना है, मैं सुखी हूँ सुखी हूँ सुखी हूँ सुखी हूँ। यदि आपने ऐसा बोला तो आप हंड्रेड परसेंट सुखी हो जाओगे। उन्होंने बोला कि चलो पैसे तो लग नहीं रहे हैं तो ये चीज़ भी करके देख लेता हूँ। तो रास्ते में वो दिन रात यही जपता रहा कि मैं सुखी हूँ सुखी हूँ सुखी हूँ। तो सुख होने के जो भी रास्ते हैं उसके सामने आने लगे और वो ये काम भी करने लगा और हार्ड वर्क भी करने लगा। कुछ दिन बाद फिर वो साधु के पास जाता है तो साधु पूछता है कि अब कोई प्रॉब्लम? नहीं, बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है, आपकी कृपा से, भगवान की कृपा से सब काम हो रहे हैं और मैं यही मंत्र का जाप करता रहता हूँ कि मैं सुखी हूँ मैं सुखी हूँ। तो साधु ने बताया कि हमारा जो मन होता है ना, हम इसमें जैसा ढालते हैं, हम ये बोलेंगे कि मैं दुखी हूँ दुखी हूँ दुखी हूँ, तो मन भी ऐसा अंदर से ऐसे ही होने लगेगा कि आत्मा भी ये बोलने लगेगी कि मैं दुखी हूँ दुखी हूँ, और सारे काम दुख के होने लगेंगे। और यदि मन में ऐसा रहा कि मैं सुखी हूँ सुखी हूँ तो हंड्रेड परसेंट आप सुखी हो जाओगे। तो यही कमाल होता है मन का, मन को जैसा ढालोगे ऐसे ही ढल जाएगा। तो आप इन पंडित वगैरह के चक्कर में मत रहना, क्योंकि इनके चक्कर में रहोगे तो अपना ही लॉस करोगे, पैसे की बर्बादी और जीवन की बर्बादी, ना ही आपको कुछ आगे का रास्ता मिलेगा। आप स्वयं से कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना यदि वीडियो अच्छी लगे तो।